Hello guys, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का मेरे channel learn English with Krishan पर। दोस्तों आज मैं फिर लेकर आया हूं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी जिसके माध्यम से हम अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करेंगे। बहुत सारे नए वर्ड्स हम जानेंगे, उनके मीनिंग्स हम देखेंगे और उसी के साथ उन वर्ड्स को कैसे हमें प्रोनाउंस करना है, सेंटेंसेस में यूज करना है, ये सभी हम आज सीखने वाले हैं। तो अगर आप भी कुछ नया सीखना चाहते हैं तो वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिए। चलिए अपना आज का लेसन शुरू करते हैं। तो आज की जो स्टोरी है उसका टाइटल है द स्वीपर्स रिवेंज, यानी कि स्वीपर का बदला। स्वीपर सफाई करने वाला, झाड़ू लगाने वाला, और रिवेंज का मतलब होता है बदला लेना। I want revenge, मैं बदला लेना चाहता हूँ। वांट का मतलब होता है चाहना और रिवेंज का मतलब बदला। कौन सोच रहा है ये? Thought the royal servant as he lay in bed. Thought का मतलब सोचा, किसने सोचा? रॉयल सर्वेंट ने सोचा। सर्वेंट नौकर और रॉयल मतलब शाही। शाही नौकर था, राजा के दरबार में काम करता था। As he lay in bed, और जब वो लेटा हुआ था, लाई का मतलब होता है लेटना और ले मतलब लेटा हुआ था, सेकंड फॉर्म। तो जब वो बेड पर लेटा हुआ था तो सोचता है कि मुझे बदला लेना है, बदला लेना चाहता हूँ मैं। किससे बदला लेगा देखते हैं। He had been insulted by a prosperous merchant. एक प्रॉस्परस मर्चेंट था। मर्चेंट का मतलब होता है व्यापारी और प्रॉस्परस का मतलब होता है रिच। तो एक रिच व्यापारी था, उसने क्या करा था, उसकी इंसल्ट की थी वर्धमान सिटी में। The merchant had thrown him out of his daughter's wedding reception. तो मर्चेंट ने क्या करा था, थ्रोन हिम आउट। थ्रो का मतलब होता है फेंकना, उसको बाहर निकलवा दिया, बाहर फेंक दिया उसको अपनी बेटी के वेडिंग रिसेप्शन में से। Simply because he had gone uninvited. क्यों भाई? बिकॉज का मतलब क्योंकि, ही हैड गोन अनइनवाइटेड, बिना इनवाइट करे वो उस पार्टी में घुस गया था, इसलिए उसको बाहर निकाल दिया। And sat in the royal arena meant for the king's family. और एक उन्होंने ऐसी जगह बना रखी थी जहां पे सिर्फ किंग की फैमिली बैठेगी, शाही लोग बैठेंगे, और वहां पर उसने जाने की क्या कहते हैं हिम्मत की, इसीलिए उसको वहां से भगा दिया गया। तो अब क्या हुआ, स्वीपर जो है बहुत गुस्से में आ जाता है। ही गॉट वेरी एंग्री कि I want to take revenge, मुझे बदला लेना है। तो अब क्या होगा आगे देखते हैं। सीदिंग विद एंगर, अब वो गुस्से में एकदम भड़का हुआ था। सीदिंग का मतलब होता है एकदम भड़का हुआ, बहुत एकदम प्रतिशोध लेने वाला था वो। The royal servant spent all night planning how to avenge the insult. अब जो रॉयल सर्वेंट था स्पेंट ऑल नाइट, अब पूरी रात उसने प्लानिंग करी। स्पेंट का मतलब बिताई, कैसे बिताई? Planning how to avenge the insult, plan किया कि मैं इस इंसल्ट का बदला कैसे लूं। Next day he went early to sweep the king's bedroom while the king was still in bed. अब अगले दिन क्या हुआ, ही वेंट वह गया, अर्ली टू स्वीप का मतलब होता है सफाई करने चला गया जल्दी किंग के बेडरूम में। और उस समय क्या था, while the king was still in bed, king अभी भी उस समय बेड पर ही लेटा हुआ था, सोया था।
Pretending to ignore the king, अब उसने ऐसे इग्नोर किया, प्रिटेंड किया, दिखावा किया कि वो किंग को इग्नोर कर रहा है। ही मटर्ड टू हिमसेल्फ, खुद से बोला, मटर का मतलब बड़बड़ाना। What has the world come to, दुनिया दुनिया में क्या क्या हो रहा है। What has the world come to का मतलब दुनिया में ऐसा क्या क्या हो रहा है। The merchant now dares to embrace the royal king, एक मर्चेंट की इतनी हिम्मत हो गई कि वो गले लगाए। एम्ब्रेस का मतलब होता है गले लगाना, किसको गले लगा रहा है? रॉयल क्वीन को। अब वो झूठ बोल रहा था जिससे कि किंग कुछ सुन ले मेरी बातों को और भड़क जाए। The king went पेल, अब किंग क्या हुआ, वेंट पेल का मतलब उस तो पीला पड़ गया एकदम से, सुन के शौक लगा उसको। एंड आस्क्ड हिम, और पूछा उससे, उसने क्या पूछा, did you see them together with your own eyes, did you see them together, क्या तुमने उन्हें साथ में देखा था अपनी आंखों से। विद योर ओन आईज का मतलब क्या तुमने अपनी आंखों से देखा ये सब। द सर्वेंट सैड ड्रामेटिकली, अब सर्वेंट ने ड्रामा करते हुए कहा, O king I have been gambling and haven't slept all night, मैं जुआ खेल रहा था, एंड हैवंट स्लेप्ट का मतलब मैं पूरी रात सोया नहीं हूँ, ऑल नाइट का मतलब पूरी रात। I am not in my senses, मुझ मैं होश में नहीं हूँ, मुझे नहीं पता मैं क्या कह रहा हूँ। नॉट इन सेंसेस का मतलब होता है होश में ना होना। प्लीज फॉरगिव मी, कृपया करके मुझे माफ कर दो। फॉरगिव का मतलब होता है माफ करना। If I said anything wrong, अगर मैंने कुछ गलत कहा तो। इफ का मतलब होता है अगर, एनीथिंग का मतलब कुछ और रॉन्ग का मतलब गलत। ही स्माइल्ड टू हिमसेल्फ, अब उसने स्माइल किया। His plan had worked well, और जैसा उसने प्लान करा था कि राजा को भड़का देगा मर्चेंट के खिलाफ, उसमें वो सफल रहा। अब क्या हुआ, the king was greatly disturbed, अब ये सुनकर किंग जो है बहुत परेशान हो जाता है, ग्रेटली मतलब बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो गया। The merchant was a highly trusted man in his office, merchant जो है बहुत ट्रस्टेड मैन था उसके ऑफिस में, बहुत ट्रस्ट करता था किंग उसके ऊपर। He would have to take stern action, और अगर ये बात सच है तो किंग को मर्चेंट के खिलाफ स्टर्न यानी कि कोई कड़ा एक्शन, स्ट्रिक्ट एक्शन लेना पड़ेगा। If the sweeper's words were true, अगर स्वीपर की बात सच है तो। Why would the sweeper lie, अब उसने सोचा कि भाई स्वीपर झूठ क्यों बोलेगा। ही डिडंट इवन नो, उसे पता भी नहीं था। इवन का मतलब भी, नो का मतलब जानना, उसे पता भी नहीं था द किंग वाज लिसनिंग कि राजा सुन रहा है, और ना उसको लगा कि सो रहा है किंग तो। He finally decided to take action, और फाइनली का मतलब अंततः उसने डिसाइड किया टू टेक एक्शन, किस लिए कि वो एक्शन लेगा। And barred the merchant from entering his place, barred का मतलब होता है बंदित, प्रतिबंधित लग कर देना उसको। मर्चेंट पर उसने प्रतिबंध लगा दिया कि वो पैलेस के अंदर एंटर नहीं करेगा। अब क्या हुआ, Next day the guards stopped the merchant, अगले दिन जो गार्ड्स थे, स्टॉप्ड का मतलब रोक दिया, किसको रोक दिया, मर्चेंट को रोक दिया, from entering the palace grounds, उस महल में आने से रोक देते हैं। The merchant was surprised, merchant जो है आश्चर्यचकित हो गया, सरप्राइज्ड का मतलब होता है आश्चर्य होना।
At the turn of events, अब उसने देखा कि सब चीजें बदल गई एकदम से, इवेंट्स मतलब यानी कि जो सिचुएशन थी वो चेंज हो गई। He was clever enough to realize that the sweeper was somehow responsible for this trouble. He was clever का मतलब होता है बहुत चालाक था, इतना तो चालाक तो था कि वो समझ गया था। रियलाइज का मतलब उसको महसूस हो गया था क्या, that the sweeper was somehow responsible, कि जो स्वीपर है वो किसी न किसी तरीके से रिस्पॉन्सिबल है। समहाउ का मतलब किसी तरह, रिस्पॉन्सिबल का मतलब जिम्मेदार, फॉर दिस ट्रबल इस समस्या के लिए, इस परेशानी के लिए। फॉर का मतलब होता है के लिए। तो उसको समझ आ गया था कि ये मर्चेंट ही है, इसी ने कुछ ना कुछ गड़बड़ की है जब भी ऐसा हो रहा है। तो अब उसने क्या किया देखो, he invited the sweeper home, उसने इनवाइट किया स्वीपर को, घर पर इनवाइट करता है। इनवाइटेड का मतलब आमंत्रण दिया। वेलकम्ड हिम, उसका स्वागत किया, विद अटमोस्ट रिस्पेक्ट, खूब भर भर कर उसको रिस्पेक्ट दी। And showered him with expensive gift, और उसको ढेर सारे क्या दिए, एक्सपेंसिव यानी महँगे महँगे उसको तोहफे दिए, गिफ्ट दिए। ही अपोलोजाइज्ड, अपोलोजाइज का मतलब होता है माफी मांगना, उसने माफी भी मांगी, प्रोफ्यूजली बहुत ज्यादा माफी मांगी, for his words and actions, अपने वो शब्दों के लिए और जो उसने किया। Explaining that the area he had entered during the wedding was a high security area, और उसने मर्चेंट ने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, पहले फेवर लेना चाह रहा था इसका, किसका, स्वीपर का, ताकि वो सारी सच बात जो है वो उगल दे, है ना। तो वो क्या करता है, उससे खूब सारी माफी माँगता है और बोलता है कि मुझे माफ कर दो, मैंने गलत किया। वो जो वेडिंग एरिया था बहुत ही सिक्योरिटी, हाई सिक्योरिटी एरिया था और किंग लोगों के लिए था, रॉयल फैमिली के लिए था, तुम्हें वहां पर नहीं आना था, इसीलिए मैंने तुम्हें क्या है वहां से निकलवा दिया था। And he could not have taken any risk in the king security, और उसने, और उसने बोला कि वो किंग की सिक्योरिटी में, he could not have taken any risk in the king security, king की सिक्योरिटी में कोई भी रिस्क वो लेना नहीं चाहता था। अब क्या हुआ, flattered with all the attention and gifts, अब वो तो उसने देखा कि भाई मेरे को तो इतनी अटेंशन दी जा रही है, इतने सारे गिफ्ट दिए मुझे किसने, मर्चेंट ने। ही फॉरगिव द मर्चेंट, उसने मर्चेंट को क्या करा, फॉरगिव कर दिया। फॉरगिव सेकंड फॉर्म होती है, यानी कि माफ कर दिया उसने, किसने
देता है।
मर्चेंट को। And assured him that he would get him into the king's good books once again, और उसने उसको विश्वास दिलाया, आश्वासन दिया कि वो एक बार फिर से किंग की नजरों में उस मर्चेंट को अच्छा बना देगा। अब क्या हुआ, Next day while sweeping the king's bedroom, अगले दिन जब वो किंग का बेडरूम साफ कर रहा था, he enacted the same scene again, उसने फिर से वही नौटंकी करनी स्टार्ट कर दी, same scene. How crazy the king is, king कितना बेवकूफ है, क्रेजी का मतलब सनकी, पागल, कितना पागल है king. Who eats cucumber in the bathroom, bathroom में खीरे कौन खाता है, क्यूकम्बर मतलब होता है खीरा, हु ईट्स का मतलब कौन खाता है, कौन खाता है बाथरूम में, वो फिर से नौटंकी करता है जिससे कि उस मर्चेंट की अच्छी इमेज वो बना सके।
The king was furious, भड़क गया किंग तो बहुत ज्यादा। फ्यूरियस का मतलब get very angry. And he called the sweeper, उसने स्वीपर को बुलाया। Have you seen me do that, तुमने देखा है मुझे ऐसा करते हुए? ही थंडर्ड, एकदम से भड़क गया, बहुत तेज चिल्लाता उसके ऊपर। The sweeper wept and said, sweeper जो है रोने लगा, वीप की सेकंड फॉर्म वेप्ट होती है, और बोला ओ किंग, हे राजा, प्लीज फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दो कृपया करके। I have been gambling all night and I am sleep deprived. और वो बोलता है कि मैंने जुआ खेला पूरी रात और मैं क्या है फिर से नहीं सो पाया पूरी रात, मैं ना मुझे नींद की कमी हो गई है। I may have said something inappropriate in my drowsiness, मैंने नशे में या ड्राउजीनेस का मतलब आलस में, नींद में मैंने कुछ ना कुछ गलत वर्ड, इनअप्रोप्रिएट का मतलब अनुचित, जो उचित ना हो, है ना, मैंने कुछ गलत शब्द कह दिए होंगे। द किंग देन थॉट, अब किंग ने सोचा, देन का मतलब तब और थॉट का मतलब सोचा, तब किंग ने सोचा if he can speak nonsense about me, अगर ये मेरे बारे में नॉनसेंस बकवास कर सकता है, गलत बोल सकता है, he may have spoken nonsense about the merchant too, तो मर्चेंट के बारे में भी इसने जरूर बकवास की होगी। नॉनसेंस का मतलब होता है बकवास। Surely his words can not be trusted, तो उसने बोला कि इसके शब्दों के ऊपर तो बिल्कुल भी ट्रस्ट करना बेकार है, इसकी बातों पर भरोसा नहीं कर सकते। I have made a mistake, मैंने गलती की है किस चीज में, in mistreating the merchant, merchant के साथ दुर्व्यवहार किया, गलत व्यवहार किया तो मुझसे गलती हो गई। I must call him back, मुझे उसे जरूर वापस बुलाना चाहिए। The king called the merchant, अब किंग ने जो है मर्चेंट को बुलाया। Showered him with gifts and jewels, उसको बहुत सारे गिफ्ट दिए, ज्वेलरी दी। And appointed him in the royal service again, और उसको फिर से उसने रॉयल सर्विस में अपॉइंट कर लिया, नियुक्ति दे दी, जोड़ लिया फिर से। देखते हैं क्या मोरल लेसन सीखने को मिलता है हमें इस स्टोरी से। Respect everyone whether rich or poor, so everyone respects you. Respect everyone मतलब हर किसी की हमें इज्जत करनी चाहिए, रिस्पेक्ट करनी चाहिए, वेदर रिच और पुअर, फिर चाहे वो रिच हो या पुअर हो। सो एवरीवन रिस्पेक्ट्स यू, तब जाके तुम्हें हर इंसान जो है रिस्पेक्ट करेगा, क्योंकि जब तक हम दूसरों की रिस्पेक्ट नहीं करते हमारी रिस्पेक्ट कोई भी नहीं करेगा। So we should respect each and every person to get respect in return. बदले में अगर आप रिस्पेक्ट चाहते हो तो सबसे पहले हमें सामने वाले की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। तो ये था हमारा आज का लेसन। अगर आपको लेसन पसंद आया और अगर इस तरह की और स्टोरीज आप देखना चाहते हो तो चैनल को मेरे सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ।